हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है इनकमिंग degree या फिर हम कह सकते हैं इन degree of vertex. हम इससे पहले जो है वीडियो degree of vertex निकाल चुके हैं। इसी में ही है हमारी दो तरह की degree होती है, एक होती है इनकमिंग degree, एक आउटगोइंग degree. सबसे पहले हम इनकमिंग degree कर रहे हैं। इनकमिंग degree को हम इन degree भी कहते हैं। इनकमिंग degree का मतलब है कोई भी एजेस जो उस vertex के लिए आ रहा हो उसे हम क्या करेंगे, उसे हम क्या करेंगे, उसकी इनकमिंग degree में काउंट करेंगे। जैसे हमें सबसे पहले इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, फिर इसको एग्जाम्पल से जरिए समझेंगे। In a directed graph, the incoming degree of a vertex is the number of edges with V as their terminal vertex या एंडिंग vertex. जैसे ये हमारा एज है, अब ये स्टार्ट यहाँ इस ये बी पॉइंट से हुआ है, लेकिन एंड किस पे हुआ, ए पॉइंट पे। मतलब ये क्या हो गया हमारा टर्मिनल vertex हो गया, या फिर हम कह सकते हैं इसे एंडिंग vertex. तो इस पे एंड हो रहा है, तो ये हमारा क्या होगा, इसकी इनकमिंग degree होगी। तो इसकी इनकमिंग degree भी क्या होगी, एक हमारे पास ये एजेस आ रहा है ये, और एक बी से आ रहा है, ठीक है। तो हमारे पास क्या होगा, इन degree ऑफ ए की क्या होगी, टू होगी, ठीक है। जिसे हम क्या करते हैं, इस तरीके के सैम्पल से शो करते हैं कि अगर हमें इनकमिंग degree निकालनी है तो हम इस तरीके से उसका सैम्पल शो करेंगे और आगे इसको इस तरीके से निकालेंगे। अब हमें बी की निकालनी है। बी के लिए निकालने के लिए बी के पास कौन सी आ रही है, इसमें से कोई भी नहीं आ रही है, लेकिन इसके पास एक लूप है। लूप हमेशा क्या होगा, इन degree हो चाहे out degree हो, वो टू का कंट्रीब्यूशन जरूर करेगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसकी degree हो गई हमारे पास टू। नेक्स्ट ये सी पॉइंट है। अब सी के लिए हमारी क्या होगी, इनकमिंग degree क्या होगी, एक ये आ रहा है एजिस, ई सिक्स आ रहा है, और इसके अलावा और कोई भी एजिस नहीं आ रहे, इसलिए इसकी क्या हो गई, इनकमिंग degree कितनी हो गई, वन हो गई। उसी तरह से हमारे लिए क्या होगा, अब हमें लास्ट में डी के लिए निकालना है। डी के लिए ई, ई थ्री आ रहा है, ई फोर आ रहा है एजिस, तो इसलिए क्योंकि यहाँ ये हमारा क्या कर रहा है, टर्मिनल, ये हमारा क्या कर रहा है, टर्मिनल vertex की तरह काम कर रहा है। तो ये कितने हुए, इसमें दो, तो ये इसके degree आ गई हमारी टू। तो इन degree ऑफ ए की टू है, बी की भी टू है, सी की वन है और डी की टू है।
नेक्स्ट है आउटगोइंग degree. अब हमने इनकमिंग degree कर ली थी, अब आउटगोइंग degree या फिर out degree of vertex के बारे में करेंगे। In a direct graph the outing degree of a graph vertex V is the number of edges with V as their initial vertex और beginning vertex and it denoted by degree. ये प्लस का साइन होता है और इसमें जिस vertex के लिए हम degree निकाल रहे हैं वो लिखते हैं। अब इसी में यही है आउट, out degree में हमें क्या है, जो हमारा vertex है उसमें हमें स्टार्टिंग पॉइंट देखना है। मान लो यहाँ से कोई भी एजिस नहीं है जो स्टार्ट होके किसी के पास जा रहा हो, तो इसका मतलब हमारे पास क्या होगा, डी की आउटगोइंग degree कितनी है, जीरो। ठीक है, उसी तरह नेक्स्ट हम सी के लिए निकालेंगे। इसके लिए इनिशियल जो है vertex कैसे है, एजिस के लिए इनिशियल स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, एक दो, दो ही स्टार्ट हो रहे हैं। ये तो हमारा क्या है, है इसके लिए तो ये हमारा होगा एंडिंग vertex, इसके लिए हमारा क्या होगा इनिशियल vertex. तो हमें जो जा रहा है vertex उसके लिए हम काउंट करेंगे out degree में, और जो आ रहा है उसके लिए हम क्या करेंगे इनकमिंग degree में करेंगे। तो हम आउटगोइंग degree में हमें क्या करना है, सिर्फ ये दो एजेस लेने हैं, क्योंकि ये आउट मतलब बाहर की तरफ जाना। तो इसकी हो गई टू हो गई। नेक्स्ट बी के लिए, बी के लिए हमारे आउट कितने, टू एजेस है, टू लिख लिए। उसके बाद हमारा लूप है, लूप को हमेशा हम काउंट करेंगे टू के एजेस के नाम पर। तो हमारा क्या होगा, इसकी out degree होगी बी की फोर हो गई है। उसी तरीके से out degree of A, A की out degree हमारी क्या है, सिर्फ वन है, क्योंकि ये, ये तो इनकमिंग है, ये आउट है, तो यहाँ हमारी क्या degree होगी, वन आएगी। तो ए की degree हमारी out degree क्या है, वन है। आपको इनकमिंग और आउट, आपको इनकमिंग degree और आउटगोइंग degree का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा, दोनों में डिफरेंस भी पता चल गया होगा। अभी इसी में एक छोटी सी डेफिनेशन और है, degree सीक्वेंस। degree सीक्वेंस किस तरीके से, जैसे हम vertex को एक सीक्वेंस में रख दें, फिर हर एक की रिस्पेक्ट में जो degree है उसे उसी तरीके से अरेंज कर देते हैं, तो उसे हमें degree of sequence of a graph G कहते हैं। ठीक है, जैसे मान लो वी वन की हमारी degree क्या है, वी वन की है हमारी अभी हमने जैसे करा था टू थी, एक की टू थी, फिर वन थी और टू। जैसे ही हमारे ए बी सी डी थे, ये सभी हमारे क्या थे? vertex थे और इनकी degree ये है, इसे हमने बाय सीक्वेंस में रख दिया तो यही हमारा क्या आएगा degree sequence of a graph होगी, ठीक है? अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.